हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग पढ़ेंगे अपरेशन रिसर्च का एक टॉपिक जिसका नाम है ग्राफिकल मैथोड इसके पहले मेरा ग्राफिकल मैथोड के उपर वीडियो अपलोड कर चुके थे वो बेंगोली में था लेकिन बहुत सरे फ्रेंड ने रिक्वेस्ट किये है कि जो ग्राफिकल मैथोड है हिंदी में करने के लिए तो इसलिए इस वीडियो में मैंने सोचा कि ग्राफिकल मैथोड की ऊपर एक वीडियो डाल दूँ जो की हिंदी में हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट ओफ आल देख लेते हैं ग्राफिकल म equations apply the conditions given in constraint identified feasible reason that satisfy all constraints find its corner for test maximum or minimum value of objective function on this corner एक problem ले लेते हैं उसके बाद इसके उपर discuss होगा तो यह एक problem है यहाँ पर max z means objective function जो है ओव maximize type का है objective function डो types का हो सकता है एक है minimization type और एक है maximization type लेकिन मेरा जो problem है उस problem में maximization type का objective function है और subject to constraint यहाँ पर तीनो subject to constraint है इस subject to constraint को step one में क्या करना पड़ेगा equality form में convert करना पड़ेगा ठीक है ना देखिए first step converts all constraint into equation equation का मतलब भी है equality form तो step one हम लोग क्या करेंगे जिदना भी constraint दिया हुआ रहेगा problem में उस सबको किस में convert करेंगे equality form में convert करेंगे या फिर equations form में convert करेंगे तो equation form में convert करेंगे तो कैसे करके convert करेंगे यहाँ पहला जो constraint है to x1 plus x2 equals to hundred हो जाएगा क्योंकि है आपर less than equal to था equality form में convert करने का मतला पर equal हो जाएगा फिर एक और एक constant है x1 plus x2 क्या हो जाएगा equal at हो जाएगा ठीक है ना तो इस जो equation है इसका नाम दे दिया 1 और इस जो equation है इसका नाम दे दिया 2 इसके बाद हम लोगों क्या करना है plot the graph of the equation इस equations को अगर graph में plot करेंगे तो हम लोगों क्या करना पड़ेगा उसका coordinate या फिर उसका point निकालना पड़ेगा first of all तो coordinate के लिए हम लोगों क्या करना पड़ेगा यह जो plot the graph of the equation and apply the condition given in the constraint तो यह जो constraint है इसके उपर हम लोगों को कुछ point apply करने के बाद ही हम लोगों को ओ point graph में plot करना पड़ेगा तो point कैसे apply करेंगे तो point of line one के respective point क्या क्या होगा जैसे कि यहाँ पर two x one plus x two है एक बाद हम लोग क्या करेंगे यह जो x one का जो value है x one का value एक बाद 0 पकर लेंगे अगर x one का value अगर 0 पकर लेंगे assume कर लेंगे कि x one अभी 0 है तो क्या हो जाएगा तो यहाँ से हम लोग क्या निकल सकते हैं लिखा देते 2 into 0 क्योंकि अभी x one 0 हो चुका है plus x two equal to 100 तो x one का जो value है x one में एक बाद 0 बैठाने के बाद x two find out करेंगे और एक बाद x two में 0 बैठाने के बाद x one को find out करेंगे कैसे करेंगे और एक ठीक दिखा देते हैं जैसे कि इधर x one और यहाँ पर x two है तो क्या करेंगे x one में अगर 0 करेंगे x one में 0 बैठाएंगे तो 2 into 0 means 0 तो x two का value क्या आजाएगा 100 आजाएगा तो एक कोडिनेट हमनों को क्या मिल गया 0,100 and और एक कोडिनेट क्या मिलेगा क्योंकि अभी बोले है कि x two में 0 बैठाने के लिए x two अगर 0 हो जाएगा तो x one क्या होगा x one हो जाएगा 100 by 2 means क्या 50 50 तो और एक कोडिनेट हो जाएगा 50,0 ठीक है ना इसके बाद as it is point of line 2 से क्या निकालना पड़ेगा point को लिकालना पड़ेगा two number equation से as it is x में 0 बैठाएंगे एक बार x one में 0 बैठाएंगे तो x two find out करेंगा अगर x one 0 हो जाएगा तो x two क्या हो जाएगा 80 और एक बार x two में 0 बैठाएंगे तो x one क्या हो जाएगा x one हो जाएगा 80 तो two equation से यह दो point हम लोगों को मिल चुका है इसके बाद हम लोगों को क्या करना पड़ेगा इसके बाद यह जो point मिला है यह अफिक कोडिनेट मिला ही इसको ग्राब में plot करना पड़ेगा तो अभी grab में plot करना है तो axis ले लिया यह है x1 axis यह है x2 axis इसके बाद हम लोगों को क्या करना है यह जो point है यह मेरा 0 है ठीक है ना तो और जो है इसको हम 20-20 करके पकल ले रहें ठीक है तो अभी क्या है जो पहला वाला equations में है वो क्या मिला है 0,100 0 मेरा यह वाला point है मतलब x1 मेरा 0 है तो यह x1 axis है 0,100 means x2 axis है 100 इहां पर है इसके बाद 50,0 50 मेरा x1 है 50 यह तो 40 है तो इसके बीच होगा 50 50,0 means और 0 तो x2 है x2 0 तो यह वाला एक point होगा तो इस दोनों को मिला कर एक line आ जाएगा ठीक है ना तो यह क्या हुआ यह क्या हो गया यहां पर है यह हो चुका 0,100 और यह हो चुका 50,0 ठीक है ना तो यह तो क्या था यह हमने क्या किया यह जो equations है इस equations को equality form में convert किये उसके बाद हमको क्या निकालना पड़ा point को निकाल दिये पहला जो equation था उसकी हिसाब से तो यह तो अभी equality form में था उसी हिसाब से point को निकाल लेकिन actual problem में नेकिन यह equality form में नहीं है यह less than equal to form में है तो तो less than equal to form में इस जो लाइन को मैंने खीचा एतो लाइन को अभी equality form में खीचे क्योंकि यह पर equal देखकर फिर इसका point निकाले लेकिन actual problem में एक less than equal to है तो इस लाइन को less than equal to type का है समझने के लिए हम लोगों को और एक चीज करना पड़ेगा वो चीज क्या है सपोस्स माल लेते सबसे easy trick है एवाला एजो equations था एवाला equations कोई हम equality form में किये है तो देखो friend 2x1 plus x2 2x1 plus x2 less than equal to 100 था ठीक है ना तो suppose अगर हम x1 को अगर 0 माल लेंगे ठीक है ना x1 और x2 दोनों को अगर 0 माल लेंगे तो क्या हो जाएगा 0 less than equal to 100 थीक है तो इस condition क्या है true है कि false है 0 से 100 बड़ा है तो यह जो condition है यह true condition है जब condition true होगा दोनों में 0 बैठा के check करेंगे जब condition true होगा तब जो feasible area है वो किस तरफ होगा वो origin के side होगा origin के side होगा या फिर origin के two words होगा ठीक है ना यह मेरा origin है यह मेरा main origin है तो यह condition true होगा और यह line है तो condition true होने का मदलब है जो feasible area है और origin के side होगा means इस side ठीक है इसके बाद हम लोग क्या check करेंगे फिर second जो point है 0,80 0,80 means 0 जो है वो x1 है means यह वाला 80 जो है वो x2 है means यह वाला point फिर 80,0 80 है x1 और x2 है 0 तो इस दो point को हम मिला देते है क्या हो जाएगा ऐसा हो जाएगा ठीक है न तो फिर as it is क्योंकि यह वाला जो equations था यह भी less than equal to का form में था less than equal to form में हो या फिर greater than equal to form में हो उसको हमने step 1 में equality form में convert किये थे equality form में convert करने के बाद उसका point निकाले थे तो यह जो equations मांदब यह जो line plot हुआ यह तो भी equality form में हुआ लेकिन इसको less than equal to form में करने के लिए और एक trick करना पड़ेगो क्या है सेम इसके तरह ही एक consecration था यह था x1 plus x2 less than equal to 80 ठीक है ना फिर से x1 और x2 में 0 बाठाएंगे x1 अगर 0 है x2 अगर 0 है तो 0 plus 0 means 0 तो 0 less than equal to 80 condition true है कि false है 0 से 80 बढ़ा है condition फिर से true तो true है इसका मदलब है मुआ है जो feasible area हो गामी जो common area होगा sûr किससाइड होगा ओररुचीं की अबर गाट। ह मिज़कर मिआ दो ओर्ट सोगा ठीक है है ना तो इस सइद में किससाइड होगा ठीक है तो इसको इसके बात हम लोगों का करना है इसके बात यह जो दो लाइन हम लोगों को मिला इस दो लाइन को मिला कर मुष्ट जो कॉमन लाइन मिला ठीक है न दोनों को मिला कर जो कॉमन लाइन मुझे मिला वही एरिया को हम लोगों को फाइंड करना है तो एस लाइन से इस पूरे को लेकर हो रहा है और जो लाइन है इस पूरे को लेकर हो रह है तो अगर e lin यहांसे शुरू है तो यह उपढ़ बाला लाइन और आ गयी महिंग हो जाएगा ठीक्षा ना डुदी एंपलन दों उसको लोग्या पुड़ा होगा और e line यहांसे शुरू है यहांसे नहीं है तो A भी obviously neglect हो जाएगा ठीक है ना तो main जो common area है वो common area कौन सा होगा इस बाला ठीक है ना तो A हो गया common area और इहाँ पर एक नया point निकालना पड़ेगा इस locations पर तो A तो हो गया true conditions के respective suppose अगर ऐसा कुछ conditions आया suppose माल लेते 0 गेटा दे निकल to 100 100 से 0 तो बड़ा नहीं है तो इस conditions पर यह तो false हो चुका यह तो false हो चुका जब false हो जाएगा तब जो point है मतलब जो feasible area है यह origin के side नहीं होगा origin की above होगा means इस side इस side पर होगा ठीक है ना उस conditions पर तो जब false होगा यह लेकिन slash है ठीक है ना 0 गेटा दे निकल to जब 100 होगा तो 100 से 0 तो बड़ा नहीं है condition false जब false हो जाएगा तब जो feasible area है मतलब जो arrow sign है यह origin के side नहीं होगा यह origin की above होगा means इस side होगा इस side ठीक है ना तो अभी तो दोनों में true है तो दोनों में true है इसे लिए दोनों origin के side हुआ है तो दोनों origin के side होने के बाद हम लोग को देखना पड़ेगा की third number step क्या था feasible area को find करने के लिए feasible area क्या चीज है जो common area है दोनों point को मिला के या कि दोनों line को मिला के जो common area मिलेगा उसी कोई हम लोग mark कर देंगे तो दोनों line को मिला कि common area ये वाला मिला क्यों common हुआ ये तो हम बोली चुके है तो ये जो common area find out हुआ और इहां पर एक new point हम लोग को निकालना पड़ेगा ये new point का value क्या होगा ठीक है ना तो ये जो दो equations था पहला वाला equations क्या था एक number equations और दोजावाला था दो number equations ठीक है ना तो इस दोनों को मिला के ए point intersect हुआ है मींस ए दो जो point था या फिर एक जो line था इस दोनों को मिला के एवाला point intersect हुआ है कि तो जो अभी क्या करना पड़ेगा अभी क्या करना पड़ेगा 1 number equations में कि क्या था एक्टेशेंद 2x1 plus x2 इन 20 living to 100 and moment number two में x1 plus x2 equals two hundred одна के इस दोनों को मिलाकर एप पोईंट हम लोगों को निकालना पड़ेगा तो कैसे करेंगे क्योंकि इस दोनों लाइन को मिला के एक पॉइंट इंटरसेक्ट हुआ है इसलिए इस दोनों लाइन का जो subject to constant का जो value है या feed जो constant है उस दोनों को लेकर हम लोगों क्या करना पड़ेगा x1 और x2 का value निकालना पड़ेगा ठीक है ना तो यह मेरा एक नमबर पॉइंट है यह मेरा दोनमबर लाइन का पॉइंट है तो कैसे करके निकालेंगे जो बचपन में करते थे क्या करते थे कि यहाँ पर 2 अल्रेडी है तो इस लाइन में 2 नहीं है तो इसके साथ 2 इंटू कर देंगे अगर 2 इंटू हो जाएगा तो क्या हो जाएगा 2 x1 प्लास x2 इकल टो 100 था एँ दो नमबर जो लाइन है उसके साथ 2 इंटू कर जाएगा 18 इंटू 2 1, 6, 0 हो जाएगा ठीक है ना इसके बाद हम लोगों को क्या करना पड़ेगा इसके बाद हम लोगों को माइनस एक कट जाएगा ए माइनस हो जाएगा तो x2 माइनस 2x2 x2 माइनस 2x2 का मदलब क्या है माइनस क्या हो जाएगा 1x2 ठीक है ना means माइनस x2 वालू है इस दोनों इक्वेशन में सिर्फ एक कोई इक्वेशन में बैठाके हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे एक्वान का वैलू तो एकनमबर एक्वेशन में बैठाके find out कर लेते हैं 2x1 plus x2 equal to 100 2x1 plus x2 का मान है 60 equal to 100 2x1 equal to 100 minus 60 तो क्या हो जाएगा x1 equal to हो जाएगा 20 ठीक है ना तो ए जो point हुआ हैं पर x1, x2 20, x2 का value है 60 तो 20, 60 यह जो point का value है 20, 60 हो चुका है मतलब इतना दूर हम लोगों का काम खतम 3 number तक काम खतम लेकिन और एक काम है 3 number में find its corner इसका corner find out करना है तो corner को कैसे find out करेंगे corners corners और j equals to तो कितना है 50 x1 plus 18 x2 ठीक है ना corners को कैसे find out करेंगे पूरे को मिला के कितना corner हुआ है a 0 है a a नाम दे दे रहे है a b है और a c है ठीक है ना तो यहां पर क्या था यह वाले point यह वाले point का जो coordinate ओ कौन सा वाला था यह वाले point का coordinate था 0,80 यह जो point का था ओ था 0,80 ठीक है ना तो अभी corners क्या हो जगा 0 के respective corners तो 00 ही है a के respective क्या है 50,0 जो common area है उसको ही save लेंगे उसका ही corners लेंगे यह वाला और यह वाला होगा b 20,60 और एक हो जागा c 0,80 आप लोग कुछ भी यहां पर नाम डाल सकते हैं ठीक है ना इसके बाद हम लोगो क्या करना पड़ेगा z को find out करना पड़ेगा अभी x1 और x2 का वालू 0,0 है तो z क्या होगा obviously 0 हो जाएगा यहां पर x1 का वालू 50 है और x2 का वालू 0 है तो यह क्या हो जाएगा z क्या हो जाएगा 2,5,0,0 यहां पर x1 का वालू 20 है और x2 का वालू 60 है तो अगर इस equation से बैठा देंगे तो j equal to क्या हो जाएगा 2,0,8,0 हो जाएगा j equals to यहां पर x1 का वालू 0 है और x2 का वालू 80 है अगर इस equation पर बैठा देंगे x1 का वालू 0 और x2 का वालू 80 तो यह 0 हो जाएगा और 18 तो 18 क्या हो जाएगा 1,4,4,0 यह हो जाएगा तो इसमें से corners find हो चुका है means find is corner corner find कर लिए fourth number step क्या है test maximum और minimum value objective function तो problem में क्या था problem में objective functions कौन से टाइप का था maximizations टाइप का था तो z जो है objective function है तो इसमें से सबसे maximum value कान सा वाला है maximum value इसका है 2,5,0,0 तो इसके cross pointing जो coordinate हो क्या है 50,0 तो इसका answer क्या आ जाएगा optimal solutions तो optimal solution क्या हो जाएगा optimum solution optimum solution या फिर best solution जो z equals to हो जाएगा 2,5,0,0 एड़ उसका coordinate क्या हो जाएगा और z है maximization टाइप का max z equals to 2,5,0,0 और उसका coordinate हो जाएगा x1 equals to 50 और x2 equals to 0 यह हो चुका इसका answer ठीक है ना तो यही परी यह जो graphical method है यह वाला topic खेतम होता है सो फ्रेंज अगर मेरा इस वीडियो आप लोग अच्छा लगे तो सस्क्राइब करते ना साथी साथ लाइक, सेयर और कॉमेंट भी करना और नए-नए फ्रेडियो अप्रेशिंस और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बिल आइपोन को प्रेस करना थैंक यू फ्रेंट